स्वागत आप लोगों काईग और फिर से वी इनिशेट्यूट चैनल में और आज एक टॉपिक हम पढ़ेंगे बहुत इंपोर्टेंट टॉपिक है कंपरीजा नाव वी बिल्ट एंड फ्लैट बिल्ट मतलब फ्लैट बिल्ट और वी बिल्ट की तुलना हम करेंगे फ्लैट बिल्ट में क्या होता है इसकी क्या खास बात होती है क्या इसका नुकसान होता है हानी होती है वी बिल्ट का क्या नुकसान होता है क्या हानी होता है क्या इसकी खास बात होती है वो हम पढ़ेंगे दिखिए यहाँ पर flat build और यहाँ पर v build हमने लिखा है दो खाना बना लिया पहला अगर shaft की दूरी की बात करें तो flat build में shaft की दूरी ज्यादा होती है shaft की दूरी ज्यादा होती है v build में shaft की दूरी कम होती है शाक्तों की दूरी कम शाक्त मतलब शाक्त वो ही होते हैं जिसने पुलियां लगी होती है आप आटा चक्की पे गया होंगे तो वहां पर फ्लैट बिल्ड का यूज होता है तो देखते होंगे कि पुलियों का या शाक्तों का डिस्टेंस जादा होता है लेकिन V-Build का जहां यूज होता है वहाँ पे पुलियों में V-Groups कटे होते हैं जैसे गन्ना पेरने वाली जो मसीन होती है वहाँ पे V-Build का पावर ट्रांस्मिशन में यूज होता है और वहाँ पे बहुत बड़ा तो होता नहीं है गन्ना वाला मसीन तो हाँ पे बहुत कंपेट प्रेस होता है वहाँ पे शाप्तू का डिस्टन्स कम होता है और पावर का ट्रांस्मिशन होता है दूसरा है हम पावर ट्रांस्मिशन की बात करें तो फ्लैट बिल्ड से कम पावर ट्रांस्मिशन होता है वी बिल्ट से पावर का ट्रांस्मिशन ज्यादा होता है ज्यादा पावर का ट्रांस्मिशन होता है तीसरा है कि जो चालन होता है जो इसका ड्राइव होता है फ्लेट बिल्ट का जो चालन होता है उतना स्मूथ नहीं होता है ड्राइव उतना स्मूथ नहीं होता इसमूथ मतलब बिल्कुल स्मूथ चले बहुत ज़्यादा उसमें noise वगर अबना create हो तो इसमें वी बिल्ड में यह ज़्यादा इसका ड्राइव होता है ड्राइव ज्यादा इसमूथ होता है means ऐसा चले कि ड्राइव हो रहा है और बहुत ज़्यादा वीर बगर ना हो टीर ना हो और ज़्यादा noise ना हो और यह चलता वीर पता ना चले चौथा है कि जो फ्लैट बिल्ड होता है वो इसका production सस्ता होता है लेकिन वी बिल्ड का production इसकी तुल ना में इसके कमरीजन में फ्लैट बिल्ड के कमरीजन में थोड़ा सा काशली होता है फ्लैट बिल्ड का production सस्ता होता है वी बिल्ड का production ज्यादा थोड़ा सा काशली होता है वी बेल्ट का प्रोडक्शन फ्लैट बेल्ट की खुलना में प्रस्ली होता है पच्वा है फ्लैट बेल्ट के लिए ज्यादा चाहिए की ज़रूरत पड़ती है ज्यादा प्लेस की जरूरत पड़ती है और वी बेल्ट के लिए वी बेल्ट आए के लिए कॉम्पैक्ट प्लेस की जरूरत प्लेस की जरूरत होती है कॉम्पैक्ट प्लेस की जरूरत पड़ती है यह जो बेसिक पांच comprision है flat build और web build में हमने आपको बता दिया और भी होते है हैं आप comment box में लिखिए गा और क्या-क्या differences इसके हो सकते हैं क्या-क्या इसमें compression करेंगे तो क्या-क्या मतर निकल के आएंगे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और कोई वीडियो आउट हो और कमेंट ब्लॉक्स में पूछ सकते हैं थाइंक यू बेरी मच